Hello future doctors, welcome to our YouTube channel MedJee Exam. I am your mentor Avinash sir. I believe in smart work over hard work. और आज मैं रैंक बूस्टर सीरीज पार्ट 9 को लेके हाजिर हूँ। और आज का हमारा टॉपिक है Cycas and Pinus in one shot, यानी इसमें कंप्लीट मैं gymnosperm को कवर करने वाला हूँ, राइट। और इससे एक भी क्वेश्चन नीट एम्स में बाहर नहीं आएंगे, ये है हमारी गारंटी। तो करते हैं start. Okay, let's start now. सबसे फर्स्ट पॉइंट जो gymnosperm है, ये हमारा देखो सबसे इंटरेस्टिंग, इसमें एम्ब्रियो होंगे, सीड होगा, फ्रूट नहीं होगा, फ्रूटलेस है। दूसरी बात, नेकेड सीड होगा, ठीक है। और ओवरी जो है वो not enclosed by ovary wall, right. उसके बाद देखो जो इस gymnosperm की बात होती है, तो जो gymnosperm में ये बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, बहुत हिट क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा हुआ है, राइट। जो फंक्शनल मेगास्पोर है, जो फंक्शनल मेगास्पोर है, यही आगे चल के जर्मिनेट करके ये एंडोस्पर्म फॉर्म करेगा, इसलिए इसकी प्लॉइडी लेवल हैप्लॉइड होगी, जबकि ये angiosperm में अलग होती है, ठीक है। और ये जो एंडोस्पर्म है यही मल्टी सेलुलर फीमेल गैमेटोफाइट होंगे, ठीक है। तो ये हमारे gymnosperm के जो एक्स्ट्रा शॉर्ट्स हैं जो कि पॉइंट से अलग है और काफ़ी पॉपुलर है। इसमें से एक और पॉइंट आप यूज़ कर लो, जो स्मॉलेस्ट gymnosperm है वो है जेमिया, Pygmaea, right. Now Cycas, देखो साइकस से रिलेटेड जो मोस्ट पॉपुलर क्वेश्चन है वो मैं पहले मार्क करता हूँ। देखो उसके, अ, जो स्टेम है, जो प्लांट है, उसके ब्रांच एंड ब्रांच से रिलेटेड है, सैगोपाम से रिलेटेड है जो उसके स्टेम से, अ, रिलीज होता है, मिलता है। सेक्सुअलिटी जो, अ, है वो उससे क्वेश्चन फ्रेम होता है, राइट। और स्पर्म के मल्टी फ्लैजिलेट, अ, जो भी, अ, फ्लैजिलेट या सीलेट दोनों कंडीशन को वो यूज़ कर लेता है, वो पूछता है। साइकस के बारे में एक सिंपल इंटरेस्टिंग चीज़ मैं बताऊं कि जो ये नेटिव है वो जापान का है। जैसे तुम पोटैटो जो खा रहे हो वो पोटैटो पेरू का है, इंडिया का तो है ही नहीं। तो बहुत सारे ऐसे चीज़ें जो नेटिव, अ, अलग कंट्री से आया हुआ है, तो जस्ट फॉर इंफॉर्मेशन। अब देखो अनब्रांच, अनब्रांच का मतलब हो गया कि वो सिंगल ऐसे प्लांट होंगे। लेकिन इसमें मैं एक चीज़ बताना चाह रहा हूँ कि अगर ये मेल होगा तो ये ऐसे एंडिंग होगा, अगर फीमेल होगा तो इस टाइप की एंडिंग होगी, राइट। और ऐसे जो, अ, ये जो अरेंजमेंट है जिस तरीके का, इसे हम कॉर्डेक्स बोलते हैं, राइट, राइट। देखो सागो पाम, सागो पाम के बारे में मैं तुम्हें ये बता दूं कि ये सोर्स ऑफ स्टार्च है, स्टेम से रिलीज होता है और ये सोर्स ऑफ स्टार्च है और ये मिलता है इसे, इसीलिए इसको हम कॉमनली सागो पाम बोलते हैं। क्लियर? जो क्वेश्चन काफ़ी पूछा जा रहा है मैं पहले वही क्लियर कर रहा हूँ। डायसियस, देखो सेक्सुअलिटी लेके मैं एक बात बता दूं कि जो सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म वो क्लियर है, सेपरेट सेक्सेस है। देखो जो डायसियस है और यूनिसेक्सुअल, एक्चुअली इस क्वेश्चन के जो फॉर्मेट है उसमें कई बार जो देखो यूनिसेक्सुअलिटी, बाइसेक्सुअल या मोनेशियस, डायसियस या हर्माफ्रोडाइट, होमोथैलिक, हेटेरोथैलिक, देखो कुछ बेसिस पे वो सेम है, कुछ बेसिस पे अलग है। कई बार वो कॉमन जनरल फीचर में क्वेश्चन पूछते हैं। तो यूनि, यूनि का मतलब है यूनिसेक्सुअल और यूनिसेक्सुअल का मतलब है कि जो फीमेल प्लांट देख लो और मेल प्लांट सेपरेट है, तो ये यूनिसेक्सुअलिटी है और इसी को दूसरे टर्म में डायसियस बोलते हैं, राइट। तो यहाँ पे मेल फीमेल सेपरेट है, तो ये बात क्लियर है। देखो जिसका स्पर्म है वो मल्टीफ्लैजिलेट, मल्टीसीलिएट दोनों तरीके से आप यूज़ कर सकते हो। हाँ, एक ये भी पॉइंट है जो कि मैंने इंक्लूड किया है, जो एक्चुअली देखो सिफोनोगैमी एंड जोइडोगैमी बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन है, सिफेनोगैमी गैमी जोइडोगैमी पे। एक्चुअली देखो ये पोलन ट्यूब से रिलेटेड, एक्चुअली जब, अ, फर्टिलाइजेशन होता है तो देखो इसका जो गैमिट है वो पहले खुद मोटाइल है, इसलिए ये जोइडोगैमी यूज हुआ है। और सिफेनोगैमी का मतलब हो गया कि जब वो पोलन ट्यूब के थ्रू जाते हैं, सिफोनोगैमी यानी कि यहाँ पोलन ट्यूब के थ्रू है, इसलिए वो वर्ड यूज़ किया गया। तो ये वर्ड भी क्लियर। अब आते हैं एक्स्ट्रा स्ट्रोक में। देखो जो इसके कंपाउंड लीव्स होते हैं, लेकिन इसके पिनेटली लीव्स भी होते हैं, वो भी फ्यू इयर्स। जो पिनेटली लीव्स होंगे वो फ्यू इयर्स होंगे, ठीक है। मोनोजाइलिक और पॉलीजाइलिक का केस यहाँ पे है। एक्चुअली मोनोजाइलिक जो है वो जैसे इसके जाइलम के एक रिंग होंगे, राइट, और एक रिंग होंगे क्योंकि देखो जो कुछ रीजन वाइज होता है, जब angiosperm में हम लोग पढ़ेंगे वो रिंग बहुत सारे बढ़ते जाते हैं, वो उस कैम्बियम रिंग से हम एज को भी डिसाइड करते हैं, इसमें एक होंगे इसलिए ये मोनोजाइलिक रिंग होंगे, ठीक है। नेक्स्ट, ये पिक्नोजाइलिक होना चाहिए, और पिक्नोजाइलिक का मतलब हो गया कि इसमें देखो रिंग कम है, ऑब्वियसली बहुत सारे रिंग नहीं है, तो इसका मतलब जाइलम इसका लेस होगा, कंटेंट में कम होगा। और इसे कॉमन जो है पाम फर्न बोलते हैं, पाम फर्न। देखो मैंने सारे चीज़ को क्लियर कराया। डिप्लोजाइलिक वैस्कुलर बंडल, देखो जाइलम से वर्ड है, जो इस वैस्कुलर बंडल जो इसके फॉर्म होंगे इसमें ऐसे दो राउंड में वैस्कुलर बंडल में जाइलम होंगे, टू सेट में होंगे, इसलिए डिप्लोजाइलिक वैस्कुलर बंडल और ओमेगा शेप है ये, क्लियर। तो ये हमारे साइकस से related complete information. Next Pinus, फिर मैं बता दूं पाइनस से रिलेटेड जो क्वेश्चन है उसमें मैं सबसे पहले आपको मार्क कर दूं। नंबर फर्स्ट, मैं कलर चेंज करता हूं, एक अलग इसकी फीलिंग आएगी आपको। देखो ब्रांच से रिलेटेड, राइट, सेकंड जो सेक्सुअलिटी से रिलेटेड, और सीड जो है यहाँ पे रिलेटेड, क्योंकि इसके सीड में भी यहाँ पे विंग्स मिलेंगे, अभी मैं उसको भी नोट कर रहा हूँ। ये इसके बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। आते हैं हम पॉइंट पे। देखो जो पाइनस है वो ऐसे, ये प्लांट ऐसे ब्रांच है, इसको तुम बना दो शाहरुख खान। शाहरुख खान का जो एक सिग्नेचर स्टेप्स होता है वो ऐसे हाथ फैलाए खड़ा रहता है, तो ये ब्रांच है। देखो अगर वो ब्रांच होगा तो देखो वो लव शव का सीन या एक रोमांटिक एक्टिंग करता हुआ है, तो जब भी ऐसा होगा तो इस क्या होगा, इसमें मेल और फीमेल दोनों एक साथ रहेंगे। यानी देखो ब्रांच है क्योंकि हाथ फैला के खड़ा है, और मोनेशियस यानी बाइसेक्सुअल, बाइसेक्सुअल का मतलब ये हुआ कि बोथ मेल और फीमेल ऑन सेम प्लांट। देख रहे हो ये ब्रांच है, ये मेल फीमेल एक साथ आया, तो मोनो मोनेशियस का भी टर्म क्लियर हो गया, ब्रांच का भी क्लियर हो गया, जो मैंने एक शाहरुख खान का एस आर के का ट्रिक दिया है, राइट। देखो सिंपल लीव्स हैं और इसमें निडल लीव्स भी होते हैं जो बिल्कुल पॉइंटेड होते हैं। वैसे भी देखो कि इसका जो रीज़न है, जिस तरीके से जिस एरिया में ये रहता है हिली रीजन में, तो वो होना ही है, उसमें कोई दिक्कत है नहीं। नेक्स्ट पिक्नोजाइलिक। देखो पिक्नोजाइलिक में जाइलम बहुत ज़्यादा होगा, इसलिए इसका कमर्शियल यूज़ होगा। और जो मोनोजाइलिक है वो वन रिंग। देखो सीड ऑफ पाइनस जो है वो चिल्कोजा बोलते हैं, और सबसे पहले जो सीड है ये सीड भी क्या होगा, विंग्स होगा, यानी विंग्ड होगा, और इसीलिए इसको बोलते हैं चिल्कोजा पाइन। क्या बोलते हैं? चिल्कोजा पाइन। ठीक है, मैंने ब्रांच एंड ब्रांच के बारे में भी आपको समझा दिया। और एक ब्रांच से एक और चीज़ क्वेश्चन यहाँ पूछते हैं। देखो पाइनस है, ये भी ब्रांच है, तो ब्रांच में दो ऑप्शन आते हैं, एक पाइनस और दूसरा सिड्रस। देखो सिड्रस तो बहुत ही पुराना हिंदू मैथोलॉजी के हिसाब से ये बहुत ही रिलीजियस प्लांट माना जाता है, देवदार, राइट। और इसके वुड से रेलवे स्लीपर बनाया जाता है, बहुत लाइट होता है, स्ट्रांग होता है, राइट। अब इसमें मैं एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन कुछ देना चाहता हूँ, हालांकि अभी इसका पॉइंट है फिर भी मैं देना चाहता हूँ, आप नोट करो। नंबर फर्स्ट, जिंकगो बाइलोबा, ये एक लिविंग फॉसिल्स है। अभी मैं बताता हूँ लिविंग फॉसिल्स क्या होते हैं। इसी का दूसरा नाम है मेडन हेयर फर्न, ठीक है। और देखो लिविंग फॉसिल्स के बारे में मैं बताऊं, लिविंग फॉसिल्स ऐसी स्पीसीज होती है प्लांट या एनिमल में, या तो जिस समय वो एवोल्यूशन में आई थी वो एक्सटिंक्ट कर गई हो, अब है ही नहीं, या अब भी वो है लेकिन उसमें अब कोई चेंज वैसा नहीं हुआ जिस समय वो एग्जिस्ट आया था और आज, नो मॉडिफिकेशन। तो बताऊं जिंकगो जो है ये तो है ही एग्जाम्पल, लेकिन अगर इसके अलावा अगर कोई और क्वेश्चन दे या ये ऑप्शन नहीं दे तो आप साइकस पाइनस में से किसी को भी मानोगे। ऐसे काफ़ी जन ये पॉपुलर क्वेश्चन में से नीट में से पूछा गया, जिंकगो के बारे में यूज़ किया गया तो इसलिए मैंने आपको लिखा है। और एक कमर्शियल बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है कि टेक्सास, इसको यूट्री बोलते हैं, और इससे केमिकल सब्सटेंस निकलता है टैक्सोल, और ये एंटी कैंसरस है, कैंसरस ड्रग्स बनते हैं इससे, राइट। नेक्स्ट जो हमारा है वो इसके पोलन ग्रेन से लेके है। जो इसके पोलन ग्रेन्स हैं ये फोर सेल स्टेज में होते हैं। आप नॉर्मली एंजियोस्पर्म के आप जब देखोगे उसके दो से फिर तीन बनते हैं। इसमें दो देखो प्रोथैलियल सेल हो गए, उसके बाद फिर एक इसके जनरेटिव सेल हो गए और एक वेजिटेटिव सेल हो गए, राइट। यानी कि मैं इस इसे प्रोथेलियल सेल बोल सकता हूँ, इसे जनरेटिव सेल बोल सकता हूँ और इसे वेजिटेटिव सेल बोल सकता हूँ। क्लियर। देखो सल्फर सावर वेरी इंपॉर्टेंट, क्योंकि देखो सल्फर सावर का एक, अ, सावर का एक इम्पोर्टेंट ये है कि इसके जो पोलन निकलते हैं, एक्चुअली पोलन भी विंग्ड होते हैं और विंग्ड पोलन की वजह से ये एयर में सस्पेंडेड होते हैं, उड़ते हैं। एक ये येलो कलर का हेज, मतलब हेजनेस एक ये एटमॉस्फेयर में क्रिएट कर देता है, ठीक है। और वो एक सल्फर सावर के नाम से जानते हैं। और इसका जो पोलन जो है वो पोलन एलर्जी शो करता है और पोलन एलर्जी से एक सब वेरी कॉमन सिम्टम्स है जिसको रनिंग नोज बहुत कॉमन है, जिसमें नाक से पानी आना, एलर्जी, इरिटेशन, खांसी वो होती है, राइट। और इसके विंग पोलन ग्रेन्स होते हैं। देखो ये पॉइंट मैंने ऑलरेडी पहले, अ, डिस्कस कर दिया कि फंक्शनल मेगास्पोर जो है वो फीमेल गैमेटोफाइट होते हैं और वो एंडोस्पर्म बनते हैं, इसके प्लॉइडी लेवल एन है। देखो एनिमोफिली, जो ये एनिमोफिली का मतलब इसका पोलिनेशन जो यानी पोलिनेटिंग जो एजेंट है जो वो उसकी बात कर रहे हैं। तो ये एनिमो से आप कंफ्यूज हो गए एनिमल्स, एक्चुअली एनिमल नहीं, वो बाय एयर होते हैं। सिफनोगैमी हमने डिस्कस किया पहले इसमें, क्योंकि वो साइकस में था, वो पोलन ट्यूब के थ्रू होगा। विंग्ड सीड भी होंगे। देखो जो इसके पोलन ग्रेन्स हैं प्लस जो सीड, ये दोनों क्या होंगे, विंग। देखो लास्ट पॉइंट है, बहुत ज़्यादा इसमें जाना नहीं है, जस्ट इन्फॉर्मेशन मैंने लिख दिया है। जो इसके, क्योंकि देखो मैंने ऐसा पॉइंट इसलिए बनाया क्योंकि ये पूरे को अगर लैंग्वेज में लिखते हैं और पूरे यूज़ करते हैं तो ये बहुत ही बोरिंग सा और इन्फॉर्मेटिव चीज़ है जो कि आप ना इन्फॉर्मेशन रख पाओगे। तो मैंने सीधा कीवर्ड को हर जगह आप देखोगे कीवर्ड को उठाया और उसको टारगेट लेके क्वेश्चन किया और सारे क्वेश्चन आपके बनेंगे उससे, ठीक है। यानी कि मैं इसमें यूज स्पोरेंजिएट आपको समझाना चाहता हूँ, जो sporangia arise from several epidermal cell, और ये एक पॉली एम्ब्रियोनी का केस है, ठीक है, बहुत सारे एम्ब्रियो उसमें होंगे, यूस्पोरेंजिएट polyembryony. और मेरोब्लास्टिक क्लीवेज के रिस्पेक्ट में होता है, तो आप सिर्फ ये देख लो कि इसका मेरोब्लास्टिक होता है, ठीक है। तो ये बात मैं इसमें शेयर करना चाह रहा हूँ कि आपके ये जो साइकस पाइनस है, जो इन्फॉर्मेशन, इसको अगर इसे आप ऐसे बुक लिटरेचर के हिसाब से लैंग्वेज में लोगे तो वो नहीं हो पाएगा, राइट। आप इसके जितने भी कीवर्ड्स उसको उठाया, उसको एक्सप्लेन करके दिया, ये डाटा को आप दो बार रिवाइज करोगे, एक भी क्वेश्चन आपके नीट और एम्स में इससे बाहर नहीं जाएंगे, राइट, ना आज तक का रिकॉर्ड है। तो देखो, पढ़ाई करते रहोगे, डॉक्टर तो आपको बनना ही है, क्योंकि आपने ज़िंदगी इसके लिए कुर्बान कर रखी कि हमें ये बनना है, ये आपकी एक पैशन है। लेकिन इसमें काफ़ी लोग होंगे जो आपके लाइफ में आपके चुटकी लेंगे, आपसे मज़े लेंगे, आपके वो ना आपको डाउनफॉल करवाने की कोशिश करेंगे। ज़िंदगी में एक बात हमेशा याद रखना, अगर आपके ऊपर क्रिटिसिज्म हो या आपके पीछे आपके बारे में बात हो या आपके बारे में किसी भी तरह की, की बातें की जा रही है, इसका मतलब आप नोटिस में हो। यानी आप ये ज़रूर सोच लेना लाइफ में कि आप कुछ अच्छा कर रहे हो, पॉजिटिव कर रहे हो, क्योंकि आप चर्चे में हो। अगर आप कुछ नहीं करोगे, बिल्कुल बैठे हुए रहोगे, तो लोग आपके बारे में कुछ नहीं चर्चा करना है। तो मेरे प्यारे future doctors, please listen to me carefully. यदि लोग आपके खिलाफ नहीं हैं तो समझ जाएं कि आप अपनी ज़िंदगी में कुछ अच्छा नहीं कर रहे हैं। इसका मतलब आप बहुत ही अच्छा कर रहे हो, आप एक बहुत ही माइलस्टोन कैरियर की तरफ मूव कर रहे हो। So please go ahead, right. You can download the PDF also. Link has been given in the description box. If you really like my efforts, please like, share and subscribe. Bye bye future doctors.